है दोस्तों, मैं रमेश सर आपके अपने YouTube channel the study for ambition में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, संवैधानिक विकास की अगली कड़ी में आज अठारह का भारत शासन अधिनियम आप आज पढ़ेंगे। दोस्तों अठारह के भारत शासन अधिनियम अठारह की क्रांति के बाद ही आता है। तो दोस्तों, अठारह की क्रांति का इस पर कहीं ना कहीं बहुत बड़ा छाप होगा। तो दोस्तों अठारह का भारत शासन अधिनियम आइए चलते हैं बोर्ड पे। तो दोस्तों अठारह का भारत शासन अधिनियम, इसमें बहुत सारे प्रावधान देखने को मिले, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण प्रावधान तो सबसे बड़ी बात तो ये कि ये कहाँ पढ़ा गया। तो दोस्तों, ये इलाहाबाद में पढ़ा गया। यह अठारह का भारत शासन अधिनियम इलाहाबाद में पढ़ा गया। और इसके अगली कड़ी में दोस्तों, इसका एक महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसमें है कि इसका सबसे ज़्यादा अगर किसी ने विरोध किया है तो उसका विरोध मिल ने किया है। दोस्तों बार बार क्वेश्चन पूछा है कि इस अधिनियम का किसने विरोध किया है, तो अठारह के भारत शासन अधिनियम का सबसे ज़्यादा विरोध करने वाला मिल था। और अगली कड़ी में दोस्तों इसमें देखने को मिलता है कि गवर्नर-जनरल का जो पद था, गवर्नर-जनरल के पद का ज्यों का त्यों रखते हुए गवर्नर-जनरल के नाम को हटाकर उसका नाम वायसराय रख दिया गया। तो दोस्तों यहाँ पे वायसराय आ गया, <clears throat> यानी गवर्नर-जनरल के स्थान पे वायसराय अब कहना कहा जाने लगा। तो ये रहा इसकी तीसरी पॉइंट दोस्तों। और इसके अगली कड़ी में दोस्तों ये है कि ब्रिटिश ब्रिटिश क्राउन और ईस्ट इंडिया कंपनी का जो अपना एक अलग अलग पद और गोपनीयता होती थी दोस्तों, वहीं पे अब यहाँ पे अठारह के भारत शासन अधिनियम में ये देखने को मिला कि ब्रिटिश क्राउन पूरी तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी को समाप्त कर देती है, ईस्ट इंडिया कंपनी के अस्तित्व को पूरी तरह से ख़त्म कर देती है। और दोस्तों ब्रिटिश क्राउन का भारत पे आधिपत्य हो जाता है, या यूँ कहें कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी पूरी तरह से समाप्त और क्राउन का उदय। तो क्राउन की शक्ति यहाँ पे बढ़ती है और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ति समाप्त हो जाती है, न कि कम होती है, पूरी तरह से समाप्त हो जाती है। तो ये रहा तीसरी पॉइंट। चौथी पॉइंट जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और इसके बाद जो है अगली पॉइंट है कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर, इन दोनों के पद को समाप्त कर दिया जाता है। बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के पद को समाप्त कर दिया जाता है। तो ये रहा इसकी अगली कड़ी है दोस्तों। और इसमें बड़े ये बहुत सारे इसमें अलग-अलग महत्वपूर्ण कार्य किए गए हैं, जिसमें देखेंगे संवैधानिक विकास की एक, एक इस कड़ी में एक अलग सा अपना रूप लिए हुए है। तो दोस्तों अगला आइए देखते हैं कि सचिव की कार्यकारिणी में, सचिव की कार्यकारिणी में दोस्तों ये हुआ था कि इसकी कार्यकारिणी का गठन किया गया। पहली बात तो सचिव की कार्यकारिणी का गठन हुआ। यहाँ पे गठन होता है। सचिव की कार्यकारिणी में एक और महत्वपूर्ण कार्य होता है दोस्तों, जिसमें इनके सदस्यों की संख्या जो है बढ़ाकर पंद्रह कर दी जाती है। सदस्यों की संख्या पंद्रह कर दी जाती है। सती सचिव की कार्यकारिणी के सदस्यों की संख्या पंद्रह कर दी जाती है, जिसमें सात सदस्य संचालक मंडल से होते हैं और आठ सदस्य ब्रिटिश क्राउन से होते हैं। यानी कि ब्रिटिश क्राउन से आठ सदस्य और सात सदस्य संचालक मंडल से होते हैं। तो दोस्तों इसकी संख्या जो है पंद्रह कर दी जाती है सचिव की कार्यकारिणी की। और सचिव की कार्यकारिणी का एक और महत्वपूर्ण कार्य होता है दोस्तों, जो सचिव की कार्यकारिणी का वेतन होता है, पहले जहां अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट में इनके वेतन को ब्रिटिश पार्लियामेंट से देने का प्रारंभ किया गया, वहीं पे अठारह सौ अंठावन के भारत शासन अधिनियम में इनके वेतन को फिर से भारत के राजस्व पे भारित कर दिया जाता है। तो दोस्तों ये भी एक प्रावधान देखने को मिला था। और आगे देखिए दोस्तों, इसके अगली कड़ी में कि इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट काम कर, कर दिया गया जा कि ईस्ट इंडिया कंपनी को जब समाप्त किया गया तो ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वैत शासन को भी समाप्त कर दिया गया, यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वैत शासन भी समाप्त हो गया। और भार, भारत शासन अधिनियम अट्ठारह सौ अंठावन की बात है। तो दोस्तों भारत शासन अधिनियम अट्ठारह सौ अंठावन के अंतर्गत एक और काम किया गया, जो रियासतों के रियासतदार थे उन रियासतदार से ब्रिटिश क्राउन डायरेक्ट कनेक्शन रखने लगी। तो यहाँ पे ये भी एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण कार्य होता था। दोस्तों अब देखा जाए कि अट्ठारह सौ अंठावन के भारत शासन अधिनियम के जो महत्वपूर्ण पहलू हैं, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से भी बहुत बार पूछे जा चुके हैं, उसमें यह है कि ये पढ़ा कहाँ गया था। दोस्तों ये कहाँ पढ़ा गया, यानी कि ये इलाहाबाद में पढ़ा गया। और एक है कि गवर्नर-जनरल की कार्यकारिणी में, अरे गवर्नर-जनरल के पद को हटाकर वहाँ पे क्या रखा गया, यानी गवर्नर-जनरल के नाम को हटाकर वायसराय नाम रख दिया गया दोस्तों। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और दोस्तों बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर का के जो है ये का जो पद था इनको पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया। और आगे की कड़ी में देखेंगे दोस्तों कि द्वैत शासन प्रणाली को भी समाप्त किया गया, तो ये बार बार पूछा गया है दोस्तों। तो इस प्रकार अट्ठारह सौ अंठावन का भारत शासन अधिनियम पूरा होता है। तो दोस्तों आइए अट्ठारह सौ इकसठ का भारत शासन अधिनियम। तो अट्ठारह सौ इकसठ के भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत भी बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है जिसे आप दे, आपको देखने को मिलेगा। आइए देखते हैं। तो दोस्तों अठारह सौ इकसठ के भारत शासन अधिनियम में सबसे महत्वपूर्ण कार्य जो पहली बार किया गया वो ये कि कानून निर्माण में, कानून के निर्माण में भारतीयों का प्रवेश हो गया, यानी भारतीय इसमें अब भाग ले सकते हैं।
कानून निर्माण में भारतीय प्रवेश ले सकते हैं। दोस्तों ये तो पहली पॉइंट है, यानी कि जब भी अब कोई कानून निर्माण होगा वहाँ पे तो भारतीयों को भी उसमें सम्मिलित किया जाएगा और भारतीय को भी उसमें प्रिफर, प्रिफर किया जाएगा। तो दोस्तों ये अठारह सौ इकसठ का भारत शासन अधिनियम की पहली पॉइंट थी जो ये पहली बार हुआ था। दूसरी, दूसरी पॉइंट के अंतर्गत ये भी पहली बार हुआ था दोस्तों कि मंत्रिमंडलीय प्रणाली का गठन हुआ, यानी कि मंत्रिमंडलीय प्रणाली अस्तित्व में आ गया, यानी अस्तित्ववान हो गया। तो इस प्रकार दूसरे नंबर के पॉइंट है दोस्तों कि पहली बार ही मंत्रिमंडलीय प्रणाली का अस्तित्व में आया। और दोस्तों तीसरी पॉइंट में दोस्तों देखेंगे कि पहली बार ही तीसरी पॉइंट में भी एक चीज़ देखने को मिलता है, वो कि प्रतिनिधित्व संस्थाओं का निर्माण होना शुरू होता है, यानी जितनी प्रतिनिधि संस्थाएँ हैं उनका गठन करना शुरू हो जाता है। ये, ये 1861 के शासन अधिनियम के अंतर्गत है दोस्तों। और अगली पॉइंट है कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पोर्टफोलियो का भी निर्माण किया गया। पोर्टफोलियो का भी नया, नए संस्थाओं का गठन हुआ, जिसमें कह सकते हैं पोर्टफोलियो का यानी कि विभागी, विभागीय, विभागीय प्रणाली का गठन। दोस्तों विभागीय प्रणाली का भी गठन 1861 के भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत देखने को, देखने को मिला था। और इसके आगे देखा जाए दोस्तों तो इसमें एक और बहुत इम्पोर्टेंट कार्य किया गया था, जो ऑर्डिनेंस लाने की प्रक्रिया, यानी कि वायसराय ऑर्डिनेंस ला सकता है, अध्यादेश ला सकता है, और ये अध्यादेश किसी प्रकार का, किसी प्रकार के प्रतिबंध में नहीं रहेगा, यानी ऑर्डिनेंस कहीं भी ये कभी भी ला सकता है। ये भारत शासन अधिनियम 1861 की बात है दोस्तों। तो आगे देखिए, अगली पॉइंट है कि वित्तीय संस्थाओं का जो वित्तीय संस्थाएँ थीं उसमें भारतीय प्रश्न नहीं पूछ सकते थे, यानी कि वित्तीय संस्थाओं में भारतीय प्रश्न नहीं पूछ सकते थे। तो ये देखा जाता है दोस्तों कि वित्तीय जो वित्त से संबंधित जो भी प्रावधान होते थे उसमें भारतीय जो है किसी प्रकार का प्रश्न पूछ नहीं सकते थे। दोस्तों ये बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट थी, यानी कि भारतीयों को अब दूर रखना प्रारंभ हो गया था। आगे की कड़ी में है दोस्तों कि गवर्नर-जनरल के पास, गवर्नर-जनरल जो चेंज होके वायसराय हो गया, वायसराय के पास वीटो पावर था। ये ज़बरदस्त वीटो पावर था कि मंत्रिमंडल में बनाए हुए कोई भी विधानमंडल में बनाए गए कोई भी नियम कानून है उस पर वो टोटल जो है वीटो पावर लगा सकता है और उसे रोक सकता है, उसे अनुमति नहीं दे सकता है। तो वायसराय के पास असीम शक्तियाँ होने के वजह से जो है इसके पास वीटो पावर भी आ गया था दोस्तों। और अगली पॉइंट और लास्ट पॉइंट है प्रांतीय एवं सीमाओं का। जैसे प्रांत और उसकी सीमाओं में परिवर्तन करने का अधिकार वायसराय को दे दिया गया था। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि वायसराय के पास जो है एक असीम शक्तियाँ होना प्रारंभ हो चुकी थी। तो इस तरह से देखा जाए दोस्तों कि 1861 के भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत जो महत्वपूर्ण पॉइंट है, जो प्रत्येक प्रतियोगी परीक्षाओं में देखने को मिलता है, और वो ये है दोस्तों कि इसमें से लगभग दो से तीन क्वेश्चन हर बार देखने को मिलता है। तो इस प्रकार मैं बताऊंगा दोस्तों कि इसमें कई कई ऐसे प्रश्न हैं। पहले सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न तो विभागीय प्रणाली, विभागीय प्रणाली किस शासन अधिनियम के अंतर्गत है? तो आप बताएंगे दोस्तों कि 1861 के भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत विभागीय प्रणाली का हुआ है। और प्रतिनिधि संस्थाओं का जो गठन होता है वो किस अधिनियम के अंतर्गत है? तो ये भी दोस्तों आप 1861 के भारत शासन अधिनियम में वीटो को जो पावर वायसराय को दिया जाता है अधिकतम, वो दोस्तों ये भारत शासन अधिनियम 1861 के प्रावधान में है। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया गया है जो हर प्रतियोगी परीक्षाओं में देखने को मिलता है। दोस्तों इधर जो है आपको इम्पॉर्टेंट जो पॉइंट है, गवर्नर-जनरल को वायसराय बनाया गया। दूसरी इम्पॉर्टेंट पॉइंट है बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को भी समाप्त किया गया। और तीसरी दोस्तों आधे से अधिक जो है, आधे से अधिक एक ये इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि आधे से अधिक सचिव की कार्यकारिणी के जो सदस्य होंगे वो आधे से अधिक कहाँ रहेंगे? भारत में और अस्थायी रूप से रहेंगे। कब तक? दस साल तक। तो ये भी एक प्रावधान दोस्तों था जो बहुत इम्पोर्टेंट था। और द्वैध शासन का समाप्त अठारह सौ अंठावन के भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत ये बार बार पूछने को मिल पूछता है प्रतियोगी परीक्षाओं में दोस्तों। तो इस प्रकार देखा जाए तो अठारह सौ अंठावन का और और अठारह सौ इकसठ का भारत शासन अधिनियम बहुत ही महत्वपूर्ण है। वह अधिनियम में एक्ट के प्रावधान के आधार पे तो महत्वपूर्ण है ही है, परंतु दोस्तों प्रतियोगी परीक्षाओं में भी बहुत बार प्रश्न इससे बनते हुए देखा गया है। तो दोस्तों ये बहुत ही कम शब्दों में ये एक तरह से एक समराइज कर दिया गया है कि आपको मेहनत करने की आवश्यकता ही नहीं है, बस एक बार मेरा लेक्चर सुन लें, ये बहुत काफ़ी है दोस्तों। तो इस प्रकार अगर ये मेरा वीडियो दोस्तों आपको कहीं से भी प्रभावित किया हो तो दोस्तों इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद।